शिम बाबा याद है ना? फिर कहते हैं मेरे अंदर मम्मा आई, बाबा आया, वासो में यह है कुछ भी नहीं, तुम्हें याद की यत्रा से पावन बनना है, याद में ही विगन पढ़ते हैं, इसमें ही तुम्हारी लडाई है, पढ़ाई तो बिलकुल सिंपल है, इस ग्यान से तुम्हारे करेक्टर धरते हैं, मुख्य है ही पवित्रता, जिसमें बहुत फेल होते हैं, तुम्हारी अवस्था तो ऐसी हो, जो इस दुनिया में होते हुए भी कोई को ना देखे, फिर बाबा ने कहा, याद की यत्रा को कभी भूलो मत, कम से कम आठ घंटा तो जरूर याद करो, इसमें आख ब बंद होंगी, तो बाब को कैसे देखेंगे, भोजन आदी जो बनाते हो, वह भी बहुत शुद्ध हो, याद में बैठ बनाना चाहिए, ताकि जिसको खिलाए, उनका रिदे भी शुद्ध हो जाए, इस अंतिम जन्म में, तुम्हें जन्म जन्मांतर की मैल को उतारना है, य यह विकार आदी छोड, बाब को याद करते रहेंगे, तो तुम्हारी आत्मा संपूर बन जाएगी, और लास्ट में बाब ने कहा, यह बड़ी उची यात्रा है, चड़े तो चाखे बैकूंट रस, विकार में गिरे, तो एकदम चकना चूर हो जाएगे, अभी तुम सब क अपना हिसाब किताब चुक्तू करके जाना है, अगर सजा खा कर जाएगे, तो पद बहुत कम हो जाएगा, और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से, मुरली का सार, मीठे बच्चे, याद से विकर्म विनाश होते हैं, ट्रांस से नहीं, ट्रांस तो पाई पैसे का खेल है, इसलिए ट्रांस में जाने की आश नहीं रखो, प्रश्न, माया के भिनभिन रूपों से बचने के लिए, बाप सब बच्चों को कौन सी एक सावधानी देते हैं, उत्तर, मीठे बच्चे, ट्रांस की आश मत रखो, ज्यान योग में ट्रांस का कोई कनेक्शन नहीं, मुख्य है पढ़ाई, कोई ट्रांस में जाकर कहते हैं हमारे में मम्मा आई, बाबा आया, ये सब सुक्षम माया के संकल्प हैं, इनसे बहुत सावधान रहना है, माया कई बच्चों में प्रवेश कर उल्टा कारे करा देती हैं, इसलिए ट्रांस की आश नहीं रखने हैं, ओम श्यान्ति मीठे मीठे रुहानी बच्चे यह तो समझ गए हैं कि एक तरफ है भक्ती, दूसरे तरफ है ज्यान, भक्ती तो अथा है और सिखाने वले अनेक हैं, शास्त्र भी सिखाते हैं, मनुष्य भी सिखाते हैं, यहां न कोई शास्त्र हैं, न मनुष्य हैं, यहां सिखाने वाला एक ही रुहानी बाप है जो आत्माओं को समझाते हैं. आत्मा ही धारन करती हैं. परम्पिता परमातमा में यह सारा ग्यान है. 84 के चक्र का उनमे नौलेज है इसलिए उनको भी स्वदर्शन चक्रधारी कह सकते हैं हम बच्चों को भी वे स्वदर्शन चक्रधारी बना रहे हैं बाबा भी ब्रह्मा के तन में हैं इसलिए उनको ब्रहमन भी कहा जाता है हम भी उनके बच्चे ब्राह्मन सो देवता बनते हैं अब बाप बैठ याद की यत्रा सिखलाते हैं इसमें हट योग आदी की कोई बात नहीं वेह लोग हट योग से ट्रांस आदी में जाते हैं यह कोई बड़ाई नहीं है ट्रांस की बड़ाई कुछ भी नहीं है ट्रांस तो एक पाईप ऐसे का खेल है तुम्हें ऐसे कभी किसी को नहीं कहना है कि हम ट्रांस में जाते हैं क्योंकि आजकल विलायत में जहां तहां धेर के धेर ट्रांस में जाते हैं ट्रांस में जाने से न उनको कोई फाइदा है न तुमको कोई फाइदा है बाबा ने समझ दी है ट्रांस में न तो याद की यत्रा है न ग्यान है ध्यान अत्वा ट्रांस वाला कभी कुछ भी ग्यान नहीं सुनेगा न कोई पाप भस्म होंगे ट्रांस का महत्व कुछ भी नह बच्चे योग लगाते हैं, उनको कोई ट्रांस नहीं कहा जाता है। जब विनाश सामने देखेंगे तब आएंगे, समझेंगे अब तो मौत आया की आया, जब नजदीक देखेंगे तब मानेंगे, उन्हों का पार्ठी अंत में हैं, तुम कहते हो अब विनाश आया की आया, मौत आना है, वे समझ से हैं इन्हों के यह गपोडे हैं, तुम्हारा ज्ञाड धीरे धीरे बढ़ता है सन्यासियों को सिर्फ कहना है कि बाप को याद करो यह भी बाप ने समझाया है कि तुमको आखे बंद नहीं करनी है आखे बंद होगी तो बाप को कैसे देखेंगे हम आत्मा है परंपिता पर्मात्मा के सामने बैठे है वेह देखने में नहीं आता हैं, लेकिन यह ज्ञान बुद्धी में हैं. तुम बच्चे समझते हो, परम्पिता परमात्मा हमको पढ़ा रहे हैं इस शरीर के दवारा. ध्यान आदी की कोई बात ही नहीं. ध्यान में जाना कोई बड़ी बात नहीं है. यह भोग आदी की ड्रा को भोग लगाने जाते हो वह हैं फरिस्ते वहां मम्मा बाबा को देखते हैं वह संपूर्ण मूर्ती भी एम अबजेक्ट हैं उनको ऐसा फरिस्ता किसने बनाया बाकी ध्यान में जाना तो कोई बड़ी बात नहीं है जैसे यहां शुव बाबा तुमको पढ़ाते हैं वैसे व को ट्रांस आदी को कुछ भी महत्व नहीं देना है कोई को ट्रांस दिखलाना यह भी बच्षपन है बाबस सबको सावधान करते हैं ट्रांस में मत जाओ इसमें भी कई बार माया प्रवेश हो जाती है यह पढ़ाई हैं कल्प-कल्प बाप आकर तुमको पढ़ाते हैं अभ बाप आकर पढ़ाते हैं ड्रामा नुसार, तुमको बाप से एक बार पढ़कर मनुष्य से देवता जरूर बनना है, इसमें बच्चों को तो खुशी होती है, हम बाप को भी और रचना की आदी मध्यांत को भी जान गए हैं, बाप की शिक्षा पाकर बहुत हर्शित होना चा तुम इस दुख से छूट कर सुख में जाते हो, यहां तमो प्रधान होने कारण तुम बिमार आदी होते हो, यह सब रोग मिट जाने हैं, मुख्य है ही पढ़ाई, इनसे ट्रांस आदी का कनेक्शन नहीं है, यह बड़ी बात नहीं, बहुत जगह ऐसे ध्यान में चले जात फिर कहते हैं मम्मा आई, बाबा आया, बाप कहते हैं यह कुछ भी नहीं है, बाप तो एक ही बात समझाते हैं, तुम जो आधा कल्प देह अभिमानी बन पड़े हो, अब देही अभिमानी बन, बाप को याद करो तो विकर्म विनाश हो, इसको याद की यात्रा कहा जाता है योग कहने से यात्रा नहीं सिद्ध होती तुम आत्माओं को यहां से जाना है तमोप्रधान से सतोप्रधान बनना है तुम अभी यात्रा कर रहे हो उन्हों का जो योग है उसमें यात्रा की बात नहीं हठ योगी तो धेर हैं वह है हठ योग यह है बाप को याद करना बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चों अपने को आत्मा समझो ऐसे और कोई कभी नहीं समझाएंगे यह तो पढ़ाई है बाप का बच्चा बना फिर बाप से पढ़ना और पढ़ाना है बाप कहते तुम म्यूजियम खोलो आपे ही तुम्हारे पास आएंगे बुलाने की तकलीफ नहीं होगी कहेंगे यह ग्यान तो बड़ा अच्चा है कभी सुना नहीं है इसमें तो करेक्टर सुधरते हैं मुख्य है ही पवित्रता जिस पर ही हंगामे आदी होते हैं बहुत फे पीते भी तुम्हारी बुद्धी उस तरफ हो जैसे बाप नया मकान बनाते हैं तो सबकी बुद्धी नय मकान तरफ चली जाती है ना अभी नई दुनिया बन रही है बेहद का बाप बेहद का घर बना रहे हैं तुम जानते हो हम स्वर्ग वासी बनने के लिए पुरुशार अब चक्र पूरा हुआ है, अब हमको घर और स्वर्ग में जाना है, तो उसके लिए पावन भी जरूर बनना है, याद की यत्रा से पावन बनना है, याद में ही विग्ण पड़ते हैं, इसमें ही तुम्हारी लडाई है, पढ़ाई में लडाई की बात नहीं होती, पढ़ाई तो बिल्कुल सिंपल है, चुरासी के चक्र की नौलेज तो बहुत सहज है, बाकी अपने को आत्म समझ बाप को याद करो, इसमें है मेहनत, बाप कहते हैं याद की यत्रा भूलो मत, कम से कम आठ घंटा तो जरूर याद करो, शरीर निर्वा के लिए कर्म भी करना है, तो यह हठ योग हो गया, हठ योगी तो बहुत हैं, बाप कहते हैं उस सरफ कुछ भी नहीं देखो, उससे कुछ फाइदा नहीं, कितने हठ योग आदी सिखलाते हैं, यह सब हैं मनुष्य मत, तुम आत्माई हो, आत्माही शरीर ले पार्ट बजाती हैं, डोक्टर आदी ब पड़े हैं, मैं फलाना हूँ, अभी तुम्हारी बुद्धी में हैं, हम आत्मा हैं, बाप भी आत्मा हैं, इस समय तुम आत्माउं को परमपिता पढ़ाते हैं, इसलिए गायन हैं, आत्माय परमात्मा अलग रहे बहुकाल, कल्प कल्प मिलते हैं, बाकी जो भी सारी दुन वह सब देहे अभिमान में आकर देहे समझकर ही पढ़ते पढ़ाते हैं। बाप कहते हैं मैं आत्माओं को पढ़ाता हूँ, जज बैरिस्टर आदी भी आत्मा बनती है। तुम आत्मा सतोप्रधान पवित्र थी, फिर तुम पार्ट बजाते बजाते सब पतित बने हो, तब पुकारते हो, बाबा आकर हमको पावन आत्मा बनाओ। बाप तो है ही पावन, यह बात जब सुने तब धार्णा हो, तुम बच्चों को धार्णा होती है, तो तुम देवता बनते हो, और कोई की बुद्धी में बैठेगा नहीं, क्योंकि यह है नई बात, यह है ज्यान, वे है भक्ती, तुम भी भक्ती करते करते, देह अभिमान बन जाते हो, अब बाप कहते हैं बच्चे, आत्म अभिमानी बनो, हम आत्माओं को बाप इस शरीर दवारा पढ़ाते हैं, घड़ी घड़ी याद रखो, यह एक ही समय है जब आत्माओं का बाप परम पिता पढ़ाते हैं, बाकी तो सारे ड्रामा में कभी पार्ट ही नहीं हैं, सिवाए इस संगम युक के, इसलिए बाप फिर भी कहते हैं, मीठे मीठे बच्चों अपने को आत्मा निष्चे करो, बाप को याद करो, यह बड़ी उची यात्रा है, चड़े तो चाखे बैकुंठ रस, विकार में गिरने से एकदम चकना चूर हो जाते हैं, फिर भी स्वर्ग में तो आएंगे, लेकिन पद बहुत कम होगा, यह राजाई सापन हो रही हैं, इसमें कम पद वाले भी चाहिए, सब थोड़े ही ग्यान में चलते हैं, फिर तो बाबा को बहुत बच्चे मिलने चाहिए, अगर मिलते हैं तो भी थोड़े टाइम के लिए, तो मात की बहुत महिमा है, वंदे मात्रम भी गाया जाता है, जगतंबा का कितना बड़ा भारी मेला लगता है, क्योंकि बहुत सर्विस की है, जो बहुत सर्विस करते हैं, वह बड़ा राजा बनते हैं, देलवाडा मंदिर में तुम्हारा ही यादगार है, तुम बच्चियों को तो बहुत टाइम निकालना चाहिए, तुम भोजन आदी बनाती हो, तो बहुत शुद्ध भोजन याद में बैठ बनाना चाहिए, जो किसको खिलाएं, तो उनका भी रिद्य शुद्ध हो जाए, ऐसे बहुत थोड़े हैं, जिनको ऐसा भोजन मिलता होगा, अपने से पूछो हम शुद्ध बाबा की याद में रहकर भोजन बनाते हैं, जो खाने से ही उनके रिद्य पिगल जाए, घड़ी घड़ी याद भूल जाती है, बाबा कहते हैं, भूलना भी ड्रामा में नूद है, क्योंकि तुम सोला कला तो अभी बने नहीं हो, संपूर्ण बनना जरूर है पूर्णिमा के चंद्रमा में कितना तेज होता है, फिर कम होते होते लकीर जाकर रहती है, घोर अंधियारा हो जाता है, फिर है घोर सोजरा यह विकार आदी छोड बाप को याद करते रहेंगे, तो तुम्हारी आत्मा संपूर्ण बन जाएगी तुम चाहते हो माहराजा बने, प्रन्तु सब तो बन न सके, पुरुशार्थ सब को करना है, कोई तो कुछ पुरुशार्थ नहीं करते, इसलिए महारती घोडे सवार प्यादे कहा जाता है महारती थोड़े होते हैं, प्रजाव लश्कर जितना होता है, उतने कमांडर्स वा मेजर्स नहीं होते तुम्हारे में भी कमांडर्स, मेजर्स, कैप्टन है, प्यादे भी है तुम्हारी भी ये रुहानी सेना है न, सारा मदार है याद की यत्रा पर उनसे ही बल मिलेगा, तुम हो गुप्त वारियर्स बाप को याद करने से, विकर्मों का जो किचड़ा है, वह भस्म हो जाता है बाप कहते हैं, धन्दा धोरी भले करो, बाप को याद करो तुम जन्म जन्मांत्र के आशिक हो, एक माशूक के अब वह माशूक मिला है, तो उनको याद करना है आगे भल याद करते थे प्रंत विकर्म विनाश थोड़े ही होते थे बाप ने बताया है तुमको यहां तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है आत्म को ही बनना है आत्म ही मेहनत कर रही है इसी जन्म में तुम्हें जन्म जन्मांत्र की मैल को उतारना है यह है मृत्यू लोग का अंतिम जन्म, फिर जाना है अमर लोग, आत्मा पावन बनने बिगर तो जाने ही सकती, सबको अपना-पना हिसाब किताब चुक्तू करके जाना है, अगर सजाएं खाकर जाएंगे, तो पद कम हो जाएगा, जो सजा नहीं खाते हैं, वे सिर्फ माला के आठ दाने कहे जाते हैं, नौ रतनों की ही अंगूठी यादी बनती है, ऐसा बनना है जो बाप को याद करने की बहुत महनत करनी है, अच्छा, मेठे मेठे सिकिल अधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमसे, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमसे, नमसे, गुड मॉर्निंग, धारना के लिए मुख्य सार, पहली पुईंट, संगम युग पर स्वियम को ट्रांसफर करना है, पढ़ाई और पवित्रता की धारना से अपने करेक्टर ट्रांस आधी का शोक नहीं रखना है। शरीर निर्वा अर्थ कर्म भी करना है, नींद भी करनी है। हट योग नहीं है लेकिन याद की यत्रा को कभी भूलना नहीं है। योग युक्त होकर ऐसा शुद्ध भोजन बनाओ और खिलाओ जो खाने वाले का रिदे शुद्ध हो जाए। वर्दान अपनी सूक्षम शक्तियों पर विजई बनने वाले राज रिशी सुराज्य अधिकारी आत्मा भव। अपनी सूक्षम शक्तियों पर विजई बनने वाले राज रिशी सुराज्य अधिकारी आत्मा भव। करमेंद्रिय जीत बनना तो सहज हैं लेकिन मन बुद्धी संसकार इन सूक्षम शक्तियों पर विजई बनना यह सूक्षम अभ्यास है। जिस समय जो संकल्प जो संसकार इमर्ज करना चाहें वही संकल्प वही संसकार सहज अपना सकें। इसको कहते हैं सूक्षम शक्तियों पर विजई अर्थात राज रिशी स्थिति। अगर संकल्प शक्ति को ओडर करो कि अभी अभी एकाग्र चित हो जाओ तो राजा का ओडर उसी घड़ी उसी प्रकार से मानना यही है राज्य अधिकार की निशानी। इसी अभ्यास से अंतिम पेपर में पास होंगे। स्लोगन सेवाओं से जो दुआएं मिलती हैं यही सबसे बड़े से बड़ी देन हैं। अच्छा शान्ती आज बाबा ने सदा स्वस्त रहने अर्थात एवर हेल्दी रहने की बहुत अच्छी ओशदी बताई है। क्या है वह ओशदी जानने के लिए सुनते हैं आज का अव्यक्त ग्यानमोती। क्या है वह ओशदी बताई हैं। क्या है वह ओशदी देन हैं।